गनेस विसरजन के दिन सूरत के लाल गेट विस्तार में बनी संसनी घटना और हत्या के मामले की गुथी सुलजाने में सूरत की क्राइम ब्रांच पुलीस को कामियाबी मिली है जिसमें लाल गेट विस्तार में बनी संसनी घटना बनने के कुछ ही घंटों में सूरत की क्राइम ब्रांच पुलिस ने मांडवा गेंग के दो अपरादियों को गिरफतार कर सलाखों के पीछे पहुचाया है आपको बता दे के गणिस विसरजन के दिन सूरत के लाल गेट विस्तार में मामूली बात पर मांडवा गेंग और एक अधेड उम्र की व्यक्ति के बीच जगड़ा हुआ था जिसने रोदर स्वरूप धारण किया और दोनों के बीच हुए जगड़े में मांडवा गेंग ने उस व्यक्ति पर तिक्षन हतियार से हमला किया जिसमें उस व्यक्ति की दर्दनाक मौत हुई गटना के संदर्ब में पुलीस ने मामला दर्ज किया और इस मामले की गहराई से जाच पड़ताल में सूरत की क्राइम ब्रांच पुलीस भी जुड़ी और क्राइम ब्रांच निवासी वेट दर्वाजार नूरानी मस्जित के पीछे होडी बंगला लालगेट सूरत और मुनाफ शेख गया सुद्दिन शेख निवासी नहरु नगर वसाहत फुलवाडी भरीमाता रोड सूरत मांडवा गेंग के इन दोनों अपरादियों को गिरफतार कर सलाखों के पी अज़टनी सामें एक गुलाम-sheikh नाम नाव्यक्ति निवाग्ति नहरंहे साथ त अगध दावत निदर गुलाम-sheikh नाम नाव्यक्ति नहरंहें थैंने बिव्यक्ति निवेट आंभी विशेख नंगर वीजाओ करी नियासी गया लाहता अगुनाना तपासनाका में एक बु अधियार साथे गंबी रिजागरी न लूट करवाना गुना माँ अन्य मारामारी अन्य जुगारदाराना केस मां पकड़ायलो छे बेवकद पासामा पन जहें आगलो छे अन्य समीर मांदवा जे अत्यार हाल मां तडी पार करवाना गुना मां तेम चता पन अगुलाम अडोस पोडोस माज रहता था अन्य अधावत मा इनना सागरीतों साथे गुलाम शेक्ष न एक्चा करे लिए थी अल्मा बे आरोपियो नी दरपकड़ करा माईली चे ने बिजा अन्य आरोपियो नी शुग को चाल रिपोर्ट बाई परवीर पठान समाचार इंडिया सुरत